आई फेम से मैं हूँ विनी और चलो आज कुछ अच्छा सुनते हैं सुनाते हूँ आपको एक महिला की कहानी बड़ी सीधी साधी सी एक महिला थी अपने घर का जब रोज खाना बनाया करती थी तो उसमें से एक रोटी एक्स्ट्रा बनाकर अपनी खिड़की पर रख दिया करती थी जिसे भी जरूरत हो वो ले जाए एक बाबा थे जो हर रोज आने लगे और खिड़की पर रखी हुई रोटी लेने लगे लेकिन रोटी लेने के बाद वो एक लाइन कहते थे कहते थे तेरा किया हुआ बुरा तेरे साथ ही रह जाएगा और तेरा अच्छा तेरे पास लोट कर जरूर आएगा एक दो दिन इसने सुना और ध्यान नहीं दिया उसकी रोज की आदत थी रोज अपने परिवार वालों के अलावा एक रोटी एक्स्ट्रा बनाती थी और उसे खिड़की पर रख देती थी और अब जैसे रुटीन हो गया था कि वो बाबा आएंगे रोटी को उठाएंगे और उठा कर फिर वो ही लाइन कहेंगे कि तेरा किया हुआ बुरा तेरे पास ही रह जाएगा और तेरा अच्छा लोट कर तेरे पास वापस जरूर आएगा कुछ दिन उसने सुना और उसके बाद उस महिला को इरिटेशन होने लगी बोले अजीब है ये आदमी मैं रोज इसके लिए रोटी बनाती हूँ अलक से आज तक इसने मुझे धन्यवाद तो दिया नहीं आज तक थैंक्यू नहीं बोला और ये अजीब सा पता नहीं क्या बोल कर जाता है मैंने किसी का क्या बुरा किया है और एक दिन इतना चिट गई कि गुसा होगे बोली मैंना इस इस बुढ़े बाबा से छुटकारा पाने चाती हूँ और गुसे गुसे में जहर मिली हुई रोटी उसके लिए बना दी जहर मिली हुई रोटी बनाकर खिड़की पर रखी ये थी कि अंदर से आवाज आई कि ये मैं क्या कर रहे हूँ मैं किसी की जान ले रहे हूँ तुरंत रोटी उठाली खिड़की पर से और एक अच्छी रोटी खिड़की पर रख दी वो बाबा आई उन्होंने फिर रोटी उठाई और फिर वही कहा कि तेरा किया हुआ बुरा तेरे पास ही रह जाएगा और तेरा अच्छा तेरे पास लोट कर जरूर आएगा इसने अंसुना सा किया इरजेच हुई अंदर चली गई इस औरत का एक बेटा भी था जो कई दिनों से बाहर था दिन रात उसकी सलामती की कामना करती रहती थी क्योंकि कई दिनों से उससे बात भी ने हुई थी और उस दिन अच्छानक डोर बेल बची और सामने क्या देखती है उसका बेटा खड़ा हुआ है वो बहुत खुश हुई लेकिन अपने बेटे की हालत को देखकर बहुत दुखी थी ऐसा लग रहा था कि कई दिनों से उसे जैसे खाना तक नहीं मिला उसने पूछा कि बेटा क्या हुआ उसने का मा मैं जिस देश में तहा वहां युद्ध जैसी स्थितियां बनी हुई थी हमें कैद कर लिया गया था और किसी तरहा मैं वहां से निकल कर वापस आपाया हूँ ऐसा लग रहा था कि बस प्राण निकली जाएंगे इतने में रास्ते में एक बूड़े बाबा मिले उनसे मैंने कहा कुछ खाने को दे दो उनके हाथ में एक रोटी थी जो उन्होंने मुझे दे दी और शायद उसी वज़ा से चल कर अपने घर तक मच पाया और पता है मा उनस बूड़े बाबा ने मुझे से क्या कहा उसने कहा कि तेरा किया बुरा तेरे पास ही रह जाएगा और तेरा अच्छा लोट कर तेरे पास वापस आएगा मा ने दिल पर हाथ रख लिया और ईश्वर का बहुत शुक्रिया किया कि आज उसने वो जहर वाली रोटी खिड़की पर नहीं रखती थी और आज उसे बाबा की उनलाइन्स का मतलब भी समझ में आ गया कि तेरा अच्छा तेरे पास लोट कर आही जाता है कई बार नहां हम अच्छा करते करते ठक से जाते हैं कोई अप्रिशेट नहीं कर रहा और शायद इसलिए हम सोचने लगता है कि अब हमें अच्छा करना छोड़ देना चाहिए कोई मतलब नहीं है कोई कदर नहीं करता लेकिन नहीं अच्छा करना कभी मत छोड़े भले कोई उसके लिए अच्छे शब्द बोले ना बोले भले कोई उसकी तारीफ करे ना करे क्योंकि ये तैह है कि आपके अच्छे कर्म आप तक वापस किसी ना किसी रूप में कभी ना कभी ज़रूर आ जाएंगे